नमस्कार, मैं रेणुका, तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपके लिए ब्रेड और टमाटो से बनी एक अलग तरीके की बिल्कुल ऑयल फ्री ऐसी चटपटी नाश्ते वाली रेसिपी लेके आई हूँ, जो आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी ना खाई होगी। तो देर किस बात की, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये टेस्टी रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक मिक्सर का बर्तन लेना है और इसमें हमें एक बारीक कट किया हुआ टमाटो डालना है। तो आप यहाँ टमाटो ज़्यादा भी डाल सकते हो। फिर उसके बाद मैंने यहाँ दो ब्रेड लिए हैं। तो अभी हमें इन ब्रेड को क्रश करना है और इस मिक्सर के बर्तन में डालना है। तो अभी मैंने यहाँ दो ब्रेड को एकदम बारीक क्रश कर लिया है। फिर हमें इसमें आधा कप पानी डालना है और इन दोनों इंग्रेडिएंट्स का एकदम बारीक पेस्ट बनाना है। तो यहाँ मैंने दोनों इंग्रेडिएंट्स का एकदम बारीक पेस्ट बना लिया है। फिर हमें एक बाउल लेना है और इसमें हमें ये सारी पेस्ट डालनी है। फिर हमें इसमें दो कप चावल का आटा डालना है। तो मैंने यहाँ चावल आटे का इस्तेमाल किया है, तो चाहो तो आप यहाँ बारीक सूजी नहीं तो बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैंने यहाँ अभी दो कप चावल का आटा डाल दिया है। फिर हमें इसमें स्वाद अनुसार बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालनी है। तो आप यहाँ हरी मिर्ची की जगह लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर हमें इसमें आधा कप बारीक कटी हुई हरी धनिया डालनी है। फिर हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ प्याज डालना है। फिर हमें इसमें आधा चम्मच जीरा डालना है। फिर उसके बाद अभी हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करना है और इसमें हमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है। और इस रेसिपी के लिए अभी हमें ये बैटर बना लेना है। तो हमें इसका ज़्यादा पतला बैटर नहीं बनाना है। तो आप ये रेसिपी चावल का आटा, सूजी और बेसन का इस्तेमाल करके भी बना सकते हो। तो अभी ये बैटर बन चुका है, तो हमें इस प्रमाण में इसका बैटर बनाना है। फिर अभी मैं इस बैटर के अप्पे बनाने वाली हूँ, तो उसके लिए मैंने गैस पे तवा रख दिया है। तो सबसे पहले हमें इसमें चम्मच से तेल डालना है और इस बैटर के अभी हमें इस तवे में अप्पे डालने हैं।
तो यहाँ मैंने अभी तवे में अप्पे डाल दिए हैं। फिर अभी हमें इन अप्पों के ऊपर प्लेट रखनी है और इन्हें हमें एक तरफ से दो मिनट तक फ्राई कर लेना है। तो अभी यहाँ दो मिनट हो चुके हैं और ये अप्पे अभी एक तरफ से फ्राई हो चुके हैं। फिर हमें इन्हें चम्मच से पलट देना है और इन अप्पों को अभी हमें दूसरी तरफ से भी दो मिनट तक अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो इसी तरह अभी हमें इन अप्पों को दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो आप ये रेसिपी इस तरह से बना के गर्मा गर्म ग्रीन चटनी के साथ नाश्ते में बना के सर्व कर सकते हो। नहीं तो आप इस रेसिपी को सिर्फ चाय या कॉफ़ी के साथ एक स्नैक की तरह भी बना के सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नए टेस्टी रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.